दोस्तों नमस्कार। मेरे साथ खड़े हुए हैं Dharmesh ji, principal law college Singhania university के। चुनाव आगे है नगर निगम 2019 हमारा उदयपुर शहर है, लेकिन नगर निगम के अंदर पार्षद का चुनाव कौन कौन लड़ सकता है? कारण कि पहले तो किसी के पाँच बच्चे, दस बच्चे वो भी चुनाव लड़ सकते थे, लेकिन कुछ वर्षों पूर्व यानी कि सन उन्नीस सौ पिचानवे में उस समय भैरव सिंह जी मुख्यमंत्री हुआ करते थे। उन्होंने कोई नई घोषणा की कि अब तीन संतान वाले पार्षद नहीं बन सकेंगे। श्रीमान एडवोकेट साहब, वकील साहब, प्रिंसिपल साहब, आप बताइए, ये नियम में ये तीसरी संतान मतलब उसका लास्ट डेट क्या है कि इस इस तारीख के बाद में जो तीसरी संतान हुई तो वो पार्षद का चुनाव नहीं लड़ सकता, उसकी डेट बताइए आप।
सर। देखिए छोगालाल साहब, मुझे अच्छी तरीके से पता है, दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में आदरणीय भैरव सिंह शेखावत साहब निम्बाहेड़ा में घोषणा कर गए कि जिस किसी भी व्यक्ति के दो से अधिक संतान होगी वो नगर पालिका और पंचायत के चुनाव लड़ने का निर्योग्य होगा। दूसरे दिन मैं क्लास में पढ़ा रहा था तो बच्चों ने पूछा, सर ऐसी घोषणा क्या वैध है? तो मैंने कहा कि जल्दबाजी में ये घोषणा हुई है, इसमें कुछ समय दिया जाना चाहिए ताकि सब सतर्क हो जाएं कि तीसरा बच्चा पैदा न हो या पैदा न करे। हमारे संविधान में एक प्रावधान है, any penalise law can not be impose from previous date. कोई भी ऐसा कानून जिसमें किसी को सज़ा या किसी को रोका जाए या किसी के ऊपर कुछ पेनाल्टी लगाई जाए, वो पुरानी तारीख से कभी भी लागू नहीं हो सकता है। जब शेखावत साहब जयपुर गए, अधिकारियों से विचार विमर्श किया, तो तुरंत उन्होंने इसे सुधार दिया और ये किया कि ये जल्दबाजी में हुआ, इसमें नौ महीने का गैप दिया जाना चाहिए।
नौ महीने का गैप, मतलब नौ महीने का मतलब किसी के पेट में एक महीने का बेटा है तो वो आदमी तो घबरा जाएगा।
यस सर। मान लो किसी भी महिला के या किसी के पुरुष के नुतवे से गर्भ धारण किए हुए जितने भी बच्चे हैं वो सुरक्षित जन्म लेकर बाहर आ जाए, उसके बाद इस एक्ट को लगना था। तो ये अमेंडमेंट, ये सुधार भैरव सिंह जी ने कहा कि करना पड़ेगा। इस बीच में राजस्थान उच्च न्यायालय में एक जनहित याचिका आ गई और एक किसी उम्मीदवार ने पीआईएल फ़ाइल की कि साहब मुझे तो पता ही नहीं था, मेरे छः महीने का गर्भ है, मेरे वाइफ को दो महीने का गर्भ है, मेरे तीन महीने का गर्भ है। उस समय एक एक पिचानवे की डेट निर्धारित की गई थी, जिसे सरकार ने बढ़ाकर पुनः एक वर्ष का समय और दिया। और इस बीच में हाईकोर्ट में जो केस पेंडिंग था, उच्च न्यायालय के निर्णय में यह कहा गया कि इस निर्णय की तिथि से 11 महीना और समय दिया जाए और वो तिथि
हम सब लोग नगर निगम के चुनाव है, फिर इसके बाद में पंचायतों के चुनाव होंगे, लेकिन राजस्थान सरकार ने जो भी नगर निगम, नगर पालिका, नगर परिषद जिसमें पार्षद बनेंगे, पार्षद की भी योग्यता होती है कि अगर कोई तीन संतान वाला पुरुष या महिला है तो तीन संतान वाला वो चुनाव नहीं लड़ सकता। लेकिन उसके भी समय है, कारण के निश्चित डेट क्या है वो तो वकील साहब बताएँगे कि अगर इस तारीख से पहले कोई तीन संतान है, चार संतान है तो वो लड़ सकता है। आप सर, आप क्लियर करें क्या लफड़ा है?
लफड़ा नहीं सर, ये कानून की एक व्यवस्था है। ऐसा कोई भी व्यक्ति जिसके संतानों की संख्या दो से अधिक नवंबर उन्नीस सौ पचानवे के बाद अगर है, मेरा मतलब फिर आप समझ लें, नवंबर 27 उन्नीस सौ पचानवे की वो डेडलाइन थी जिसको आधार बनाकर सरकार ने ये फुल एंड फाइनल कह दिया कि ऐसे व्यक्ति जिनके तीन या तीन से अधिक या दो से अधिक कोई भी संतान हो, वह चुनाव के लिए निर्योग्य होगा।
सत्ताईस नवंबर 2000 नहीं, सत्ताईस नवंबर उन्नीस सौ पचानवे, सत्ताईस नवंबर उन्नीस सौ पचानवे के बाद तीसरी संतान किसी के पैदा हो गई है, जन्म ले लिया है, वह चुनाव नहीं लड़ सकेगा। आप मुझे एक और जानकारी बताइए, कि कई सारे अपराधी भी चुनाव लड़ लेते हैं तो पार्षद का चुनाव लड़ने के लिए क्या क्या योग्यता होनी चाहिए उसमें?
हाँ। सबसे पहले पार्षद के लिए चुनाव लड़ने के लिए उसकी शरीर की या उसकी उम्र 21 साल पूरी होनी चाहिए और कोई सज़ा याफ्ता किसी गंभीर अपराध में वो व्यक्ति नहीं होना चाहिए, दिवालिया नहीं होना चाहिए और अनुबंध करने के योग्य उसकी क्षमता होती है, वही व्यक्ति चुनाव लड़ सकता है। इसमें तीन सर्टिफिकेट आदमी को सबमिट करने पड़ेंगे। वो तीन सर्टिफिकेट मैं बता दूं, बना के तैयार रखे जब भी चुनाव हो। सबसे पहला सर्टिफिकेट अपनी शादी का विवाह सर्टिफिकेट, दूसरा अपनी जाति का सर्टिफिकेट और तीसरा उसका मूल निवास प्रमाण पत्र। ये तीनों ही अनिवार्य डॉक्यूमेंट उसमें लगेंगे।
और अगर उसके तीसरी संतान है तो उन संतानों का बर्थ सर्टिफिकेट।
देखिए, पहले तो उसको एफिडेविट देना पड़ेगा कि मेरी कोई भी दो से अधिक संतानें नहीं है।
और तीसरी है तो?
और तीसरी अगर है और उस डेट के पहले है तो वो उसी सत्यापन में आ जाएगा कि अमुक नाम की बच्ची या बच्चा जिसका जन्म तारीख 27 नवंबर उन्नीस के पूर्व है तो वो फॉर्म रिजेक्ट नहीं हो सकता।
चलो, बहुत बहुत धन्यवाद। यानी कि 27 नवंबर उन्नीस सौ पचानवे से पहले मेरे घर लक्ष्मी यानी कि मेरी तीसरी संतान आयुषी माली पैदा हो चुकी है। और यह नियम मेरे भी, क्योंकि अगर मैं भी पार्षद लड़ता हूँ या कोशिश कर रहा हूँ मैं भी पार्षद बनूँ उदयपुर नगर निगम का, तो मैं अपनी बात भी कह दूँ कि मेरी बच्ची बहुत पहले पैदा हो गई है, तीसरी संतान, मैं भी चुनाव लड़ने के काबिल हूँ।
धन्यवाद और बधाई आपको कि आप निश्चित रूप से विजयी बने। Thank you.
Thank you sir, thank you very much.